दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाएं मेरी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी चैनल पे। दोस्तों, थंबनेल एंड टाइटल को देखे तो आप समझ ही गए हो कि आज आप देखने वाले हो noise की इस colorfit caliber smart watch का honest review, क्योंकि दोस्तों ये वॉच मैंने पर्सनली मंगवाई है मेरे एक फैमिली मेंबर के लिए। सो इनफैक्ट मैंने रितु के लिए मैंने मंगवाई थी, बट पता है क्या कि रितु ने इस वॉच को नहीं पहना, ये उन्होंने मुझे दे दी। एंड ऐसा क्यों हुआ ये भी मैं आज के इस review में ज़रूर शेयर करने वाला हूँ। एंड दोस्तों, आप अगर मेरी चैनल पे बने रहते हो that means कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा देते हो, तो six months down the line मैं आपको इसी वीडियो के नीचे पिन कमेंट में ये भी अपडेट करने वाला हूँ कि क्या ये वॉच तभी भी चल रही है या नहीं, क्योंकि इस वॉच को मैं पर्सनली खुद यूज़ करने वाला हूँ। सो, मैंने जो फायर बोल्ट की वॉच खरीदी थी वो मैंने रितु को दे दी है एंड ये वाली अब मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो चलिए मैं करता हूँ इसका क्विक unboxing आपके लिए एंड then आप जानोगे मेरा honest review. ओके, सो ये वॉच आपको ऐसे वाले बॉक्स में आ जाती है। यहाँ पे लिख के आता है डिज़ाइन इन इंडिया, इस तरफ लिखा है listen to the noise within, and यहाँ पे आपको इसके सारे फीचर्स देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको एक बारकोड मिल जाएगा जिससे आप ऐप को डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। अब इसे अनबॉक्स कर देते हैं। सो बॉक्स के अंदर से आपको ऑब्वियसली सबसे पहले तो वॉच मिल जाएगी, then आपको ये चार्जिंग का जो ये केबल है ये मिल जाएगा, ये मैग्नेटिक चार्जिंग वाला केबल है, सो ये आपको मिल जाएगा। Then ये आपको स्टिकर सेट देखने मिलेगा। ये है प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन बुकलेट जो ये आपको नजर आएगी एंड ये है वारंटी कार्ड। सो now शुरू करते हैं वॉच के review के साथ, इनफैक्ट वॉच के honest review के साथ। सो, दोस्तों, मैंने इस वॉच को लॉन्च डेट पे ही मंगवा दिया, सो that's why इस वॉच को मैं ऑलमोस्ट पंद्रह दिनों से तो यूज़ कर ही रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने काफ़ी सारी चीज़ें इस वॉच के साथ नोटिस की, तो मैं आपको सबसे पहले पॉजिटिव पॉइंटर्स बता देता हूँ इस वॉच के बारे में। दोस्तों, जैसे ही इस वॉच को मैंने बॉक्स में से निकाल के you know अपने रिस्ट पे लिया, तो मुझे सबसे पहली एक दो चीज़ें बहुत अच्छी लगी, वो ये कि इसका जो 1.69 इंचेस का ये जो डिस्प्ले है ये काफ़ी अमेजिंग लगा। सो ये बड़ा डिस्प्ले है जो अच्छा लगता है। अगेन अपार्ट फ्रॉम this ये लाइट वेट वॉच है, so this is again something which is really good. Watch को जब आप पहनोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर होल्स काफ़ी ज़्यादा दिए हैं, सो अगर पतली रिस्ट भी हो तो भी इसे आप आसानी से पहन सकते हो। वॉच के बेल्ट पे ही आपको यहाँ पे noise की ब्रांडिंग नजर आ जाती है एंड ये जो बेल्ट है ये इजीली डिटैचेबल भी है। इस वॉच में कलर ऑप्शंस काफ़ी अवेलेबल है। एज ऑफ now इसमें चार ऑप्शंस अवेलेबल है जो आपको Flipkart के पेज पे दिख जाएंगे एंड मैंने इसकी जो Best Buy link है वो पिन कमेंट में दे दी है, तो वहीं से आप क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हो इस वीडियो के नीचे ही। इस वॉच में चार्जिंग कनेक्टर बेहतरीन दिया हुआ है, जो इसका मैग्नेटिक पुल है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड यहाँ पे दोस्तों बैटरी को फुल चार्ज होने में दो से ढाई घंटे लग जाते हैं जीरो टू हंड्रेड की चार्जिंग के लिए। इस वॉच में आपको एस पी ओ टू के लेवल्स मॉनिटर करने के लिए भी मिल जाता है। सो दोस्तों ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, आप इसमें ईजिली ब्लड ऑक्सीजन लेवल्स की मॉनिटरिंग कर सकते हो। एस पी ओ टू की मॉनिटरिंग आज के पेंडेमिक सिचुएशन में काफ़ी काम आ सकती है अगर ये हैंडी हो तो।
सो, ये आप इसमें इजीली कर सकते हो। इस वॉच के सहारे आप हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी कर सकते हो। आपको इसमें ऑटो हार्ट रेट मॉनिटरिंग का भी एक फीचर मिल जाता है जो आप ऐप के थ्रू सेट कर सकते हो। सो, उसे अगर आप ऑन करते हो तो ये वॉच आपको अलर्ट करेगी अगर आपका हार्ट रेट सर्टेन लेवल्स के ऊपर चला जाता है तो। और वो जो लेवल्स है वो आप 140 से 250 के बीच में कहीं पे भी आप ऐप पे आप सेट कर सकते हो, उन लेवल्स के बीच में आप सेट कर सकते हो ऐप पे। सो ये आपके लिए सही हो जाता है। अगर कभी आपकी जो हार्ट बीट्स है वो 140 के अबाउट चली गई, सपोज कीजिए आपने 140 सेट किया है, तो एटलीस्ट ये आपको वहां पे ऑटोमेटिकली जो है अलर्ट कर देगा। दोस्तों इस वॉच में आपको स्ट्रेस लेवल मॉनिटरिंग भी मिलता है। सो बेसिकली जैसे आप हार्ट रेट को मॉनिटर कर सकते हो, एस पी ओ टू को मॉनिटर कर सकते हो, वैसे ही आप इसमें स्ट्रेस लेवल्स को भी मॉनिटर कर सकते हो। सो, अगर आप कोई ऐसी जॉब पे हो जहाँ पे आपको स्ट्रेस लेवल्स हमेशा हाई होते हैं या आप हमेशा अपनी लाइफ में हाई स्ट्रेस लेवल्स को फेस करते हो एंड आप उन्हें करना चाहते हो कंट्रोल, तो यहाँ पे ये वॉच आपके बहुत ही काम आने वाली है। नाउ इस वॉच का सबसे बड़ा यूएसपी और वो ये कि आप इसमें बॉडी टेम्परेचर को भी नाप सकते हो। हाँ दोस्तों, सो अब आपको इस रेंज की वॉचेस में जो अब ये दो ढाई हज़ार वाली जो वॉचेस है, अब इसमें आपको बॉडी टेम्परेचर वाला फंक्शन आना शुरू हो गया है। सो अगेन दोस्तों ये पैंडामिक सिचुएशंस में ये काफ़ी काम आ सकती हैं कि भाई यहाँ पे आप अपने बॉडी का टेम्परेचर डायरेक्टली इसी वॉच से मेजर कर सकते हो। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको बॉडी टेम्परेचर के साथ बॉडी सरफेस टेम्परेचर भी बता दिया जाता है इस वॉच के अंदर। इसमें आपको स्पोर्ट्स मोड की अगर बात करें तो आपको यहाँ पे 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड्स देखने मिल जाते हैं जो आप सेट कर सकते हो। इस वॉच में आप नोटिफिकेशंस को भी आप एक्सेस कर सकते हो। सो नोटिफिकेशंस में आपको कॉल अलर्ट नोटिफिकेशंस एंड बाकी ढेर सारे ऐसे एप्लीकेशन सपोर्टेड है जिनकी आपको नोटिफिकेशंस आती रह सकती हैं। तो इसे आप ऑन या ऑफ कर सकते हो, आप इसे टॉगल कर सकते हो ऐप का यूज करके। इस वॉच में आपको कॉल की भी नोटिफिकेशंस आ जाती है। सो कॉल को आप इस वॉच के थ्रू रिजेक्ट कर सकते हो या आप साइलेंट कर सकते हो या आप कट कर सकते हो या फिर आप क्विक रिप्लाई कर सकते हो। आप कॉल को आंसर नहीं कर सकते, वो वाला ऑप्शन नहीं है इसमें। सो यहाँ पे आपको क्विक रिप्लाईज भी सपोर्टेड है, बट ये एज ऑफ नाउ सिर्फ एंड्रॉइड यूजर्स के लिए है, आईफोन यूजर्स के लिए नहीं है। इस वॉच में आपको यहाँ 150 प्लस वॉच फेसेस मिल जाते हैं which are cloud based watch faces. So इसका मतलब है कि आप इन वॉच फेसेस को noise का जो एप्लीकेशन है जो आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल करोगे इस वॉच के साथ सिंक्रोनाइज करने के लिए, उसके थ्रू आप इन वॉच फेसेस को सेट कर सकते हो। दोस्तों वॉच फेसेस में मुझे यहाँ पे सबसे बेस्ट फंक्शन ये लगा कि यहाँ पे आप पर्सनलाइज्ड वॉच फेसेस भी सेट कर सकते हो। सो फॉर एग्जांपल अगर आपको आपकी फैमिली का कोई फोटो है जो आपको यहाँ पे वॉच पे एज अ वॉलपेपर सेट करना है तो वो आप ईजिली कर पाते हो। सो, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। एंड दोस्तों यहाँ पे वॉच फेसेस की चॉइसेस काफ़ी दी गई है एंड काफ़ी अमेजिंग भी दी गई है। दोस्तों, इस वॉच की एक सबसे बड़ी बात यह है कि इस प्राइस बजट में ये आपको IP68 waterproof rating के साथ मिलती है। सो बेसिकली आप इसे इंडिया के किसी भी कोने में यूज़ कर सकते हो, चाहे आप इन्हें पहाड़ी एरियाज में जहाँ पे बर्फ़ गिरती है वहाँ पे आप यूज़ करना चाहो, या आप रेगिस्तान में यूज़ करना चाहो, या फिर आपको पसीना ज़्यादा आता हो, आप ऐसी जगह पे ह्यूमिड प्लेसेस में रह रहे हो वहाँ पे यूज़ करना चाहो, कोई दिक्कत आने वाले नहीं है। बारिश में भी इसे बिंदास यूज़ कीजिए, वाटर प्रूफ रेटिंग है। नॉर्मल लाइफ की अगर बात करें, जैसे कि आप हैंड वॉश वगैरह अगर आप ज़्यादा करते हो पैंडेमिक सिचुएशन को लेके, तो यहाँ पे दोस्तों वैसे भी उसमें कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। So day to day life में तो बिल्कुल कोई दिक्कत आएगी नहीं एंड आप इसे टफ से टफ वेदर वाली जगहों पे भी इजीली यूज़ कर सकते हो। एंड बाकी अगर छोटे मोटे पॉजिटिव्स की बात करूँ तो इसमें आपको ड्रिंक वाटर रिमाइंडर मिल जाता है, सेडेंटरी रिमाइंडर मिल जाता है, बाकी सारे जो छोटे मोटे जो फंक्शंस है वो तो आपको वैसे बाकी सारे स्मार्ट वॉचेस में भी मिल जाते हैं। सो, अब पॉजिटिव्स हुए खत्म, अब बात करते हैं इस वॉच के नेगेटिव्स की या ऐसी चीज़ों की जो शायद इसमें एबसेंट है। अब दोस्तों ये शायद आपके लिए डील ब्रेकर हो या ना हो, ये एक सब्जेक्टिव चीज़ होने वाली है। सबसे पहला नेगेटिव पॉइंटर ये है दोस्तों कि इस वॉच में ऑल्दो होल्स तो ज़्यादा दिए हैं, बट इस वॉच का जो डायल है ये 1.69 इंच का है, ठीक है, तो ये बड़ा डायल है। सो अगर ज़्यादा होल वाले, मतलब अगर कोई पतले व्रिस्ट वाला इंसान अगर इसे पहनने की कोशिश करता है तो ये जो डायल है ये काफ़ी बड़ा दिखता है उसकी व्रिस्ट पे। एंड मैंने ये वॉच एक्चुअली रितु के लिए खरीदी थी, बट जब उन्होंने इस वॉच को उनके हाथ पे पहन के देखा तो ऑब्वियसली ये जो डायल है ये उनको काफ़ी बड़ा लगा। And that is why she told me कि आप मुझे फायरबोल्ट वाली वॉच दे दो जिसकी साइज़, जिसके डायल की साइज़ कम है, एंड आप ये noise वाली वॉच ले लो। So being a female customer इसके बड़े डायल से शायद आपको थोड़ी सी दिक्कत हो जाए अगर ये आपके व्रिस्ट पे थोड़ा ज़्यादा बड़ा लगा, then this could be a problem. बात करें बैटरी लाइफ की तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी क्लेम करती है कि आपको 15 दिन की बैटरी लाइफ मिल जाएगी, बट दोस्तों मैंने जब इसे रियल लाइफ सिचुएशन में यूज़ किया तो मुझे एक चीज़ समझ में आ गई कि अगर आप एक मीडियम टू हैवी यूज़र हो तो फिर यहाँ पे आप सेवन टू टेन डेज की बैटरी लाइफ एक्सपेक्ट करें, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आप रेयरली इस वॉच को यूज़ कर रहे हो, मतलब कि आप इसे रिस्ट पे तो लगा चुके हो लेकिन आप इसमें नोटिफिकेशंस को एक्सेस नहीं कर रहे हो, आप ऑटो हार्ट रेट को ऑन नहीं रख रहे हो, एंड you know आप बस नॉर्मली आप इस वॉच को जैसे हम पहनते बस ऐसे ही आप पहन रहे हो, तो फिर वहाँ पे शायद आपको 12 से 13 दिन की बैटरी लाइफ मिल जाए। वॉच की स्क्रीन की अगर बात करें तो यहाँ पे दोस्तों वॉच के स्क्रीन की नो डाउट क्वालिटी अच्छी है, बट यहाँ पे मुझे एक पंगा लगा, वो ये कि वॉच की जो स्क्रीन है इसे नीचे से थोड़ा और ज़्यादा ऊपर की तरफ ले लिया गया है, मतलब क्या नीचे की तरफ से हम जिसे बेजल्स कहते हैं वो ज़्यादा नज़र आते हैं। अब I don't know why, again ये एक सब्जेक्टिव चीज़ है, बट येस ये मैंने नोटिस किया, सो सोचा आपको भी बता दूं। डायल की बॉडी की अगर बात करें तो यहाँ पे दोस्तों ये बनी है प्लास्टिक फ्रेम से एंड ये मेटल फ्रेम नहीं है। सो that is why दोस्तों आप जब इस वॉच को पहली बार पहनोगे तो शायद अगर आप कोई मेटल वाली वॉच पहले पहन रहे थे एंड आप जब इस वॉच को पहनोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि अरे यार वाह ये तो काफ़ी लाइट वेट है।
बट यहाँ पे ये प्लास्टिक फ्रेम है, दैट्स वाई ये लाइट वेट है। अब देखते हैं कि इसकी वजह से इसकी ड्यूरेबिलिटी पे क्या असर होता है, मतलब पॉजिटिव असर होता है या नेगेटिव, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। इस वॉच में आपको बीपी मॉनिटर नहीं मिलता, सो जिसका मतलब ये कि आप इस वॉच के मदद से ब्लड प्रेशर मॉनिटर नहीं कर सकते। सो अगर आपको बीपी मॉनिटरिंग के लिए कोई smartwatch चाहिए तो आपको कोई और वॉच देखनी चाहिए। एक फाइनल पॉइंट जो आपको बताना चाहता हूँ वो है सॉफ्टवेयर साइड का। सो दोस्तों, सॉफ्टवेयर मतलब मैं बात कर रहा हूँ ऐप का, जो noise का मोबाइल ऐप है इसके बारे में। अब इसको ना ही मैं ज़्यादा पॉजिटिव साइड पे लूँगा ना ही ज़्यादा नेगेटिव साइड पे, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मुझे इसकी है थोड़ी सी मिक्स्ड फीलिंग्स। पहला तो ये कि सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है, ऐप बहुत ही अच्छा है, उसमें बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। आप वॉच को फटाफट सिंक्रोनाइज कर सकते हो, मतलब जब आप वॉच को ऑन कर रहे हो फटाफट अंदर ऐड हो जाती है, आपको सारी चीज़ें बताना शुरू कर देता है। बट एक प्रॉब्लम ये भी है कि कहीं ना कहीं ऐप लाइट वेट नहीं फील करवाता। ये ऐसा लगता है कि यार ये फ़ोन जो है ना, मतलब फ़ोन इसकी वजह से स्लो हो रहा है या पता नहीं ऐप क्यों थोड़ा सा स्लो चल रहा है। सो मैं इसे मेरे वन प्लस नॉर्ड पे चला रहा हूँ, फिर भी ये मुझे यहाँ पे थोड़ी सी ऐसी फीलिंग्स आती है। एंड डेटा सिंक्रोनाइजेशन में मैंने कुछ चीज़ें नोटिस की कि थोड़ा सा वक्त लगता है, गलत या सही कोई डेटा का कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेटा बराबर सिंक्रोनाइज हो रहा है, बट वक्त लगता है। सो, मैंने दूसरी कंपनी की जब मैंने वॉच यूज़ करके देखी है तो वहाँ पे मुझे कुछ ज़्यादा ही लाइट वेट वाली फीलिंग आई। सो, ये मैं कंपैरिजन ही कर रहा हूँ सॉर्ट ऑफ कि मुझे इसका सॉफ्टवेयर ऑल्दो ढेर सारी चीज़ें दी है इसमें, बट थोड़ा सा हैवी साइड लगा। So now here's my final conclusion for this watch. दोस्तों, हर एक प्रोडक्ट में या हर एक वॉच में कुछ ना कुछ पॉजिटिव्स नेगेटिव्स होते ही हैं, ठीक है। बट अगर मैं इसे प्राइस पॉइंट से कंसिडर करूं, अगर मैं ये बात करूं कि ये वैल्यू फॉर मनी कौन से प्राइस रेंज में आ सकती है ये वॉच, तो मुझे ऐसा लगता है कि इसका जो लॉन्च प्राइस वाला जो प्राइस था ना दो हज़ार रुपये वाला, वो परफेक्ट था। अगर आपको आने वाले दिनों में भी या आने वाले थोड़े एक दो महीने में भी अगर ये वॉच 2000 के प्राइस रेंज में मिल जाती है, कभी सेल के दौरान भी थोड़े एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स लगा के कोई कार्ड्स के अगर आपको मिल जाती है, then this could be a good choice for you. The moment उसके ऊपर के प्राइस की बात करें जो शायद अभी पच्चीस सौ अट्ठाईस सौ के आसपास भी चल रही है, तो वहाँ पे दोस्तों आपको और भी ढेर सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। इनफैक्ट आज के रेट में दोस्तों अंडर 2000 भी ढेर सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, ठीक है। तो ये आपकी अगेन एक सब्जेक्टिव चॉइस हो जाती है कि आपको कौन सी वॉच लेनी है। बट अगर प्राइस पॉइंट की बात करें तो अंडर 2000 तक आपको मिल जाती है, 2000 तक मिल जाती है, तो ये टोटली वैल्यू फॉर मनी चीज़ है। सो, दोस्तों, अगर आपको मेरा ये review करने का स्टाइल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। And six months down the line मैं आपको पिन कमेंट में ज़रूर अपडेट करूंगा इस वॉच के स्टेटस के बारे में।